हलो एवरिवान, वालकम तु येश्टडी डेस्टिनेशन तो चाप्टर टू को कांटीनीव करते हैं और सबसे पहले हम देखते हैं टाइट्स ओफ पार्टनर्स तो पार्टनर्स भी काफी सारे दरह की होते है जिसमें सबसे पहला partner है active partner अब आप पिताए active partner कौन होता है word में ही क्या है active तो active partner वो partner होता है जो actual part लेता है business की day to day activities में अब business में बहुत सारी चीज़े होती है जैसे finance department, purchase department, sales department तो उन सब की responsibilities भी किसी ना किसी को लेनी पड़ेगी तो जो partner actual part लेता है business की day to day activities को manage करने में उसे क्या बूलते है active partner active partner capital को भी contribute करता है यानि कि वो भी business में अपना पैसा invest करता है और वो तो participate करेगा ही management में क्यों participate करेगा क्योंकि day to day activities के जो भी decisions है वो सब कौन देखता है एक active partner देखता है अब active partner जो है वो सारे profit और losses भी share करेगा अगर profit होगा तो उसमें भी अपना हिस्सा लेगा और कोई अगर नुकसान हो जाता है तो उसमें भी वो share करेगा उन losses को और partners के साथ अब एक चीज है पार्टनर की जा कोई भी पार्टनर हो सबकी पर्सनल असेट्स भी सेल करने पड़ सकते हैं नेक्स टाइप इस sleeping partner sleeping और dormant partner sleeping partner को क्या बोलते हैं dormant partner भी बोलते हैं अब sleeping partner को समझते हैं sleeping partner जो होता है वो जो जैसे active partner हमने देखा था कि day to day activity में पार्टिसिपेट करता है वो सारे decisions लेता है पर जो sleeping partner होता है वो day to day activities में कभी भी पार्टिसिपेट नहीं करता है वो कोई decision नहीं लेता है तो he does not participate in the management पर उसको capital जो है वो contribute करने पड़ते है just like as an active partner वो profit और losses को भी share करता है और उसकी liability के होती है unlimited ठीक है तो अब दुबारा से देखते है active partner कोन होता है जो day to day activities में पार्टिसिपेट करता है पर sleeping partner day to day activities में पार्टिसिपेट नहीं करता है दोनों partners capital contribute करता है यानि कि पैसा दोनों को लगाना पड़ेगा और जो भी profit losses होंगे दोनों बातते हैं ठीक है अब active partner तो पार्टिसिपेट करता है management में पर sleeping partner कभी भी पार्टिसिपेट नहीं करता है management में और liability कैसी होती है दोनों की unlimited कैसी होती है unlimited next is secret partner secret खूफिया partner यानि की वो partner तो है पर public को नहीं पता कि वो क्या है partner यानि की वो एक secret partner है जिसकी association यानि की वो फर्म से जुडा हुआ है ये बात journal public को नहीं पता है वो क्या करता है capital invest करता है profit losses को बाढ़ता है ठीक है और उसकी liability भी कैसी होती है unlimited ठीक है वो भी management में party से पित्तो करता है पर कैसे करता है secretly यानि की कि किसी को पता नहीं होता कि वो क्या है partner अब हम समझते है nominal partner को तो nominal partner कौन होता है nominal partner वो partner होता है जो अपना name अलाव करता है to be used by a firm यानि की एक person है जिसकी goodwill और reputation काफी अठी है market में तो अगर firm उसका नाम यूज करती है तो firm को काफी ज़्यादा profits होंगे तो nominal partner एक वो partner होता है जो अलाव करता है use of his her name by a firm ना ही तो वो capital contribute करता है business में अब एक person जो capital contribute नहीं कर रहा है तो वो क्या profit और losses को share करेगा no और ना ही वो participate करता है management की activities में यानि की day-to-day activities में उसका कोई रोल नहीं होता ना ही वो capital contribute करता ना ही वो profit और losses को share करता बस वो allow करता है firm को कि वो उसका नाम यूज कर सकते है पर उसकी liability भी कैसी होती है unlimited कैसी liability होती है उसकी unlimited अब nominal partner के दो types होते है एक तो होता है partner by e-stopal और एक होता है partner by holding out ठीक है अब इन दोनों को अच्छे से समझते हैं सबसे पहले partner by e-stopal अब हम इसके लिए example लेते हैं example है जैसे कि दो लोग है एक है Mr. X और एक है Mr. Y तो Mr. X ने Mr. Y को बोल दिया कि मैं उस firm में partner हूँ जबकि वो उस firm में partner नहीं था पर Mr. X ने बोल दिया Mr. Y को कि मैं तो उस firm में partner हूँ Mr. Y ने उसकी बातों का भरोसा कर लिया और उस firm में अपना पैसा लगा दिया यानि कि उनको कुछ goods वेगरा बेच दिये अब उन्होंने कुछ goods बेच दिये उसकी बात पर विश्वाश करके और कलको उसको पैसा नहीं मिला तो Mr. X को क्या कहेगा कि तुमने कहा था तुम उस firm में partner हो और मैंने इस बात पर भरोसा करके उनको goods बेच दिये और मुझे अब पैसे भी नहीं मिल रहे हैं तो Mr. X क्या बन जेंगे partner by East Topal यानि कि उसने एक impression यानि कि उसने एक ऐसा hint दिया यानि कि उसने कह दिया कि मैं उस firm में partner हो जबकि वो नहीं था उसने जूट बोला ये पर उसने impression ऐसा दिया कि वो उस partner उस firm का वो partner है और सामने वाले ने उसकी बात का भरोसा भी कर लिया और अब उसको नुकसान हो गया तो Mr. X क्या बन जाएगा partner by East Topal यानि कि उसने कुछ ऐसा काम किया या कुछ ऐसा behavior या impression दिया जिसकी वजह से सामने वाले को लगा कि he she is a partner of the firm कि वो उस firm में partner है ठीक है वो उस firm के अंदर कोई पैसा invest निगा रहा है उसको कोई capital ने लगाया हूँ Mr. X में उस firm में कोई capital ने लगाया हूँ ना ही वो losses को share कर रहा है ना ही वो उनकी management में participate कर रहा है पर उसने सामने वाले को क्या impression दिया कि मैं तो उस firm में partner हूँ तो उसकी liability कैसी हो जाएगी unlimited क्योंकि उसने सामने वाले को एक गलत impression दिया जिसकी वजह से सामने वाले ने उसके ओपर trust कर लिया ठीक है अच्छे से clear हो गया अब next परते है partner by holding out अब इसका भी हम एक example लेते हैं समझो तीन जो है उन्होंने कहा कि Mr. X ना उस firm में partner है अब Mr. X ने मनानी किया कि भाई मैं partner नी हूँ जबकि वह partner है ही नहीं अब तुमें कोई कह रहा है कि तुम उस firm में partner हो और तुम मनानी कर रही हो उसकी बात को यानि कि in short तुम accept कर रहे हो ना तुम partner हो तो तुम अपने आपको रिप्रेजेंट कर रहे हो Knowingly ठीक है Mr. X और Mr. Y है Mr. Y ने कहा कि Mr. X ना उस form में partner है और Mr. X ने मना ही नहीं किया और ये बात सुनकर Mr. Z ने कुछ goods बेच दिये form को और इसको बाद में पैसा नहीं मिल रहा अब उसको नुकसान हो गया तो Mr. X को उस टाइम में मना कर देना चाहिए तो कि नहीं मैं उस form में partner नहीं हूँ पर उसने ऐसा नहीं किया Person who though is not a partner in a form but knowingly allows himself, herself to be represented as a partner in the form यानि कि उन्हें पता है कि वो partner नहीं है पर वो फिर भी खुद को represent कर रहे हैं knowingly कि हाँ मैं partner हूँ यानि कि अगर तुमें कोई कह रहे है तुम उस form में partner हो तो तुमें अगर नहीं हो तो मना करना चाहिए न पर उस person ने मना नहीं किया कि मैं partner नहीं हूँ तो वो क्या होज़ेगा partner by holding out वो भी कोई capital contribute नहीं करता ना ही वो कोई losses वेगेरा को शेयर करता है ठीक है ना ही वो participate करता है management में पर उसकी liability भी क्या होज़ेगी unlimited क्यों अगर तुमें कोई कह रहे है तुम उस form में partner हो और तुम नहीं हो और फिर भी मनानी कर रहे हो तो तुम्हारी liability कैसे होज़ेगी unlimited तो nominal partner कैसे होता है partner by e-stopple, partner by holding out e-stopple का क्या मतलब हुआ कि तुमने कुछ hint दिया या फिर तुमने खुद से जूट बोल गया कि मैं उस form में partner हो और partner by holding out यानी कि तुमें कोई कह रहे है तुम partner हो और तुम फिर भी मनानी कर रहे हो कि मैं partner हो तो ये दोनों क्या होंगे इनकी liability कैसे होती है unlimited आपक्या में प्रिमित झाल